अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लाए हैं सर्दी की एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी जिसका नाम है hot and sour soup. इसे हम बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। तो चलिए देखते हैं, रेसिपी पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सूप को बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में ले लेंगे दो टेबलस्पून तेल और जैसे ही तेल अच्छा गर्म हो जाए तो दो टेबलस्पून आप चॉप किए हुए लहसुन को डाल दीजिए। यहाँ पर दो प्याज ली है मैंने, जो प्याज की सब्ज़ी होती है उसका वाइट पार्ट ऐड किया है। कुछ सेकंड्स के लिए इसे पका लेंगे, फिर डाल देंगे आधा कप वेजीज़। जो भी सब्जियां आप चाहें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और गाजर का इस्तेमाल किया है, बिल्कुल बारीक चॉप करके। एक मिनट के लिए इसे पकाना है और फिर आपने डाल देना है उबला हुआ रेशे किया हुआ चिकन। चिकन में थोड़ा सा पानी और नमक डालकर उबाल लीजिए और फिर उसके रेशे कर लीजिए। एक मिनट के लिए पका लेने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक लीटर पानी। इसमें वाइट पेपर पाउडर डालेंगे एक टीस्पून, अगर ना हो तो आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए। जाएगा चार टेबलस्पून चिली सॉस और चार टीस्पून विनेगर। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से और फिर आप इसे पकने दीजिए कि इसमें उबाल आना शुरू हो जाए। इसी बीच इसमें डाल दीजिएगा थोड़े से हरे धनिए को बारीक चॉप करके। अब जैसे ही उबाल आने लग जाए तो आप तीन टेबलस्पून ले लीजिए कॉर्नफ्लावर, उसमें तीन टेबलस्पून पानी डालकर अच्छा सा घोल बना लीजिए और जब ये स्लरी तैयार हो जाए तो इसे आहिस्ता आहिस्ता से आपने ऐड करना है सूप में और दूसरे तरफ से चम्मच से हिलाते जाइए कि कोई लम्स ना हो। फिर एंड में आपने इसमें डाल देना है चार tablespoon soya sauce. Dark soya sauce का इस्तेमाल किया मैंने। अब इसको उबाल आने तक हम पका लेंगे। इस स्टेज पे मैं यहाँ ले रही हूँ एग वाइट, अंडे की सफ़ेदी, उसमें एक पिंच मैंने डाला है नमक और अच्छी तरीके से फेंट लिया। अब इसे भी हम सूप में आहिस्ता आहिस्ता करके डालेंगे और दूसरी तरफ से चम्मच को हिलाते जाएंगे। तो इस तरीके से जो अंडा है वो भी शामिल हो जाएगा हमारे सूप में। बस इस स्टेज पे आपने थोड़ी देर और पका लेना है हमारे सूप को, दो से तीन मिनट के लिए पका लीजिएगा। यहाँ पर आप डाल दीजिए स्प्रिंग अनियन का हरा हिस्सा, जो हरी सब्ज़ी होती है वो। एक टेबलस्पून आप इसमें ऐड कर दीजिए शहद। इससे जो सारे सॉसेस आपने डाले हैं उनका जो टेस्ट है वो थोड़ा सा और एनहेंस हो जाता है। दो मिनट के लिए पका लेने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और हमारा ये बहुत ही डिलीशियस सा hot and sour soup बनकर तैयार हो गया है। तो इन ठंडियों में, सर्दियों में आप इस सूप को एंजॉय कीजिए घर पर। इस रेसिपी से आप छः सर्विंग्स तैयार कर सकते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि लेटेस्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। जब भी आप मेरी कोई रेसिपीज़ ट्राई करते हैं तो मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। बहुत अच्छा लगता है आपके फीडबैक्स पढ़कर। अपने फीडबैक्स देना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।